हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स पिछले पार्ट में हमने देखा कि मनोज लाइब्रेरी में ही रहकर वहाँ की साफ सफाई करके तीन सौ रुपये की नौकरी करते हुए पीएससी की तैयारी करने लगा। लेकिन हुकुमचंद जी द्वारा अविश्वास किए जाने पर वह लाइब्रेरी छोड़ने का निर्णय ले लिया। अब आगे। अगले दिन मनोज लाइब्रेरी छोड़ने का अपना निर्णय सुनाने त्यागी जी के घर चला गया। उसने कुर्सी पर बैठते हुए सीधे अपनी बात कही, मैं अब लाइब्रेरी में काम नहीं कर सकता। जहां मेरी ईमानदारी की कद्र न हो वहां मैं काम नहीं करूंगा। त्यागी जी ने जोर से ठहाका लगाते हुए कहा, चाय तो तुम पीते नहीं हो, लो गजक खाओ। इतना कहकर उन्होंने टेबल पर रखी गजक मनोज के सामने रख दी। त्यागी जी ने मनोज से आगे कहा, हुकुमचंद जी व्यवसायी आदमी है मनोज। जीवन भर उन्होंने सौ सौ रुपए की साड़ियां बेचकर मुनाफा कमाया है। उन्हें साड़ियों की परख तो है पर आदमी की परख नहीं है। तुम व्यर्थ ही परेशान हो रहे हो, निश्चिंत होकर नौकरी करो, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। त्यागी जी के भरोसे से मनोज को बल मिला। इस बल ने उसका आत्मविश्वास और बढ़ा दिया। अपने इस बढ़े आत्मविश्वास से प्रेरित होकर उसने कहा, हुकुमचंद जी का भरोसा मुझ पर नहीं रहा, मैं अब लाइब्रेरी में तो काम बिल्कुल भी नहीं कर पाऊंगा। इतने में पांडे और त्यागी जी के स्कूल की पूर्व छात्रा अंशु गुर्जर आ गई। अंशु पीएससी की गंभीर स्टूडेंट थी और इस साल वह मुख्य परीक्षा दे रही थी। त्यागी जी ने मनोज की पूरी कहानी दोनों को कह सुनाई। पांडे कुछ बोलता उसके पहले अंशु ने कहा, मनोज तुम बताओ कि तुम महत्वाकांक्षी हो या नहीं। मनोज ने एकदम से कहा, मैं पीएससी में सेलेक्ट होना चाहता हूँ, मैं महत्वाकांक्षी हूँ। अंशु ने मनोज को व्यवहारिक सलाह दी, फिर तुम्हें लाइब्रेरी में ही रहना चाहिए। अभी तुम्हारी आर्थिक स्थिति तुम्हें कहीं दूसरी जगह रहने की इजाज़त नहीं दे रही है। मनोज अंशु की बात सुनकर भी अपनी बात पर अड़ा रहा, दीदी मैं वहाँ काम नहीं कर सकता जहाँ मेरी ईमानदारी पर संदेह किया जा रहा है। फिर क्या करोगे? बिना नौकरी के पढ़ाई कैसे करोगे? कुछ दिनों के बाद ही एमपीपीएससी की प्रीलिम्स परीक्षा होने वाली है। पांडे ने गजक खाते हुए मनोज के प्रति चिंता व्यक्त करते हुए कहा, पढ़ाई छोड़ दूंगा, सड़क पर रह लूंगा, पर अपने सिद्धांत से समझौता नहीं करूंगा। मनोज ने बिना एक सेकंड गंवाए तत्काल उत्तर दिया। उसकी इस जिद का किसी के पास कोई जवाब नहीं था, पर वहां बैठे सभी लोगों को उसकी बात पर एक नवयुवक का जोश और आदर्शवाद ही अधिक लग रहा था। पांडे को मनोज का यह संकल्प व्यवहारिकता से दूर लग रहा था। उसने मनोज के इस अति आदर्शवाद की व्याख्या की और त्यागी जी को देखते हुए बोला, मनोज जी अपने पिता से प्रभावित हैं। इनके पिता भी अपने सिद्धांतों से समझौता नहीं करते। समझौता न करना इनकी पारिवारिक विशेषता है।
मनोज को उम्मीद थी कि ईमानदारी पर उसके संकल्प को सुनकर शहर का यह बुद्धिजीवी समूह उससे प्रभावित होगा, पर पांडे की ऐसी ठंडी और व्यंग्यपूर्ण प्रतिक्रिया देखकर वह निराश हो गया। त्यागी जी ने पास ही रखी एक किताब उठाई और मनोज को दे दी। किताब के कवर पेज पर भगत सिंह का चित्र था। त्यागी जी ने मनोज से पूछा, अच्छा बताओ मनोज, तुम्हें भगत सिंह के इस चित्र में क्या विशेषता नजर आ रही है? मनोज कुछ देर तक भगत सिंह के चित्र को देखता रहा, पर कुछ बोल नहीं पाया। मनोज, मुझे भगत सिंह की आंखों में एक बेचैनी सी नजर आती है। उनके भीतर देश के लिए कुछ करने की तड़प दिखाई दे रही है, त्यागी जी ने मनोज से कहा। कुछ देर रुककर उन्होंने आगे कहा, मुझे तुम्हारी आंखों में भी भगत सिंह जैसी बेचैनी और देश के लिए कुछ करने की तड़प दिखाई दे रही है। मनोज उनकी बात सुनकर हतप्रभ रह गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि उसकी तुलना भगत सिंह से की जाएगी। अंशु ने मनोज की तारीफ करते हुए कहा, मनोज का व्यक्तित्व मुझे भी विलक्षण लग रहा है। कोई नवयुवक अपने सिद्धांतों के लिए इतना संकल्पवान हो सकता है, मुझे यह देखकर बहुत आश्चर्य हो रहा है। मनोज की तारीफ सुनकर पांडे ने अंशु से कहा, दीदी, कल त्यागी जी के स्कूल में ग्यारहवीं में पढ़ने वाला एक लड़का अपनी कविता सुनाने यहाँ आया था। बेहद घटिया कविता थी। फिर पांडे ने त्यागी जी को संबोधित करते हुए कहा, क्या थी कविता? आपको तो याद होगी। हमसे तो बेहतर हैं वो घास चरने वाले, हमसे तो बेहतर हैं वो बोझ ढोने वाले। वहाँ उपस्थित सभी लोगों को पांडे की यह अप्रासंगिक बात समझ में नहीं आ रही थी। अंशु ने पांडे से पूछ ही लिया, तुम कहना क्या चाहते हो, स्पष्ट कहो। कल त्यागी जी को इस महान काव्य के रचयिता में जयशंकर प्रसाद के दर्शन हो रहे थे। मैं मनोज से यह कहना चाह रहा हूँ कि आम लोगों में महापुरुषों के दर्शन करना त्यागी जी की हॉबी है। इसे गंभीरता से न लें और जीवन में व्यवहारिकता को अपनाएं। पांडे ने त्यागी जी द्वारा की गई मनोज की प्रशंसा को शून्य घोषित कर दिया। उसकी बात सुनकर त्यागी जी ठहाका मारकर हंस पड़े। मनोज समझ गया कि अभावों से दूर रहने वाला पांडे कभी उसे समझ ही नहीं सकता। मनोज बिना किसी निर्णय के वापस लाइब्रेरी चला गया। एक महीने बाद पांडे मनोज से मिलने लाइब्रेरी पहुंचा। मनोज लाइब्रेरी में नहीं था। लाइब्रेरी के व्यवस्थापक हुकुमचंद जी कुर्सी पर बैठे हुए कोई रजिस्टर देख रहे थे। पूछने पर हुकुमचंद ने बताया कि मनोज तो एक महीना पहले लाइब्रेरी का काम छोड़कर चला गया है। एक साल लाइब्रेरी में काम करने के बाद मनोज ने लाइब्रेरी छोड़ दी थी। कहाँ गया? पांडे ने आश्चर्य से पूछा। पांडे को उम्मीद नहीं थी कि मनोज लाइब्रेरी का काम छोड़कर जा सकता है।
हुकुमचंद से और अधिक प्रश्न पर पूछने पर उन्होंने पांडे को एक पर्ची दे दी, जिस पर मनोज का नया पता लिखा था, घनश्याम आटा चक्की, गणेश मंदिर, घोसीपुरा। पर्ची हाथ में लिए पांडे लाइब्रेरी के नीचे उतर आया। उसने अपनी साइकिल घोसीपुरा की ओर मोड़ दी। घोसीपुरा ग्वालियर की एक पिछड़ी और घनी बस्ती है, जहां जौरा सबलगढ़ जाने वाले नैरोगेज ट्रेन का स्टेशन भी है। ढूंढने पर पांडे को आसानी से गणेश मंदिर मिल गया। मंदिर के पास जगह जगह घूरे और गंदगी के ढेर लगे हुए थे। पास ही गंदे पानी की नाली बह रही थी। पांडे ने वहीं खड़े एक लड़के से घनश्याम आटा चक्की का पता पूछा और अगली गली में आटा चक्की के पास पहुंच गया। वह समझ गया था कि मनोज ने आटा चक्की वाले के यहाँ कमरा किराए से ले लिया है। आटा चक्की पर एक लड़का सफ़ेद बनियान और लाल रंग का पेंट पहने हुए गेहूं पीस रहा था और उड़ते हुए आटे के कारण सफ़ेदी में लगभग नहा गया था। पांडे ने लड़के के नज़दीक जाकर मनोज का पता पूछना चाहा। नज़दीक जाकर पांडे ने देखा तो वह एकदम चौंक गया। आटा चक्की में काम करने वाला लड़का मनोज ही था। मनोज ने जब पांडे को दुकान के सामने खड़ा देखा तो मुस्कुरा दिया। उसने पांडे से कहा, थोड़ी देर में मेरा काम पूरा हो जाएगा, फिर कमरे पर चलेंगे। पांडे चक्की के भीतर खड़ा होकर मनोज को काम करते हुए देख रहा था। आधा घंटा काम करने के बाद मनोज ने अपने शरीर और बालों से आटा साफ किया। पास ही खूंटी पर टंगी शर्ट पहनी, दुकान के बाहर आकर दरवाज़ा बंद किया, ताला लगाया और पांडे के साथ चल पड़ा। पांडे बिना कुछ कहे चुपचाप अपनी साइकिल हाथ में पकड़े चल रहा था। तंग गलियों से गुजरकर थोड़ी देर में मनोज एक कमरे के सामने पहुंच गया। पांडे ने मकान की दीवार से अपनी साइकिल टिकाई। मकान की गैलरी और छोटे से आंगन से होकर मनोज के सबसे पिछले हिस्से में पहुंचकर मनोज ने एक कमरे का दरवाज़ा खोला। दिन के उजाले में भी कमरे में अंधेरा था। मनोज ने लाइट जलाई। पीले रंग का धुंधला सा प्रकाश कमरे में फैल गया। जमीन पर गद्दा बिछा था। आले में किताबें रखी थी। कोने में एक स्टोव और कुछ बर्तन थे। एक लकड़ी का स्टूल भी पास में रखा था, जिस पर पांडे बैठ गया। दो सौ रुपये किराया है कमरे का। वैसे तो तीन सौ है, पर एक साहित्यकार हैं घनश्याम जी, उनका मकान है। लाइब्रेरी में आते थे, मुझे बहुत पसंद करते हैं। मैंने उन्हें अपनी समस्या बताई तो उन्होंने सस्ते में यह कमरा दे दिया। बहुत भले व्यक्ति हैं। उन्होंने तो अपनी पूरी आटा चक्की की जिम्मेदारी ही मुझे सौंप दी। दिन में चार पाँच घंटे गेहूं पीसने का काम है, चार सौ रुपये महीने का मिलेगा। बाकी पूरे दिन पढ़ाई करता रहता हूँ। आदमी यदि टाइम का सही मैनेजमेंट कर ले तो समय की कमी नहीं रहती। भगवान एक रास्ता बंद करता है तो दूसरा रास्ता जरूर खोल देता है। मनोज ने अपनी आंखें पांडे के चेहरे से दूर रखकर अपनी बात पूरी की। पीली कोठी में कमरा लेकर पढ़ाई करने का ख्वाब देखने वाला मनोज अब अपने नए काम का और नए कमरे की तारीफ कर रहा था।
पांडे ने मनोज की बात ध्यान से सुनी, पर वह बोला कुछ नहीं। पीले रंग का बल्ब अचानक बंद हो गया। शायद लाइट चली गई थी। कमरे में अंधेरा हो गया। कमरे में कोई खिड़की नहीं थी जिसे खोलकर मनोज प्रकाश की व्यवस्था कर सके। दरवाज़ा पहले से खुला था। मकान के इस हिस्से में सूरज की रोशनी बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। मनोज ने पास रखी मोमबत्ती जला दी। मनोज अपनी बात पांडे से कह चुका था। अब वह पांडे से कुछ सुनने की उम्मीद में बैठा हुआ था। तुम माने नहीं मनोज, तुमने लाइब्रेरी छोड़ ही दी। कुछ देर पहले छाई चुप्पी को तोड़ते हुए पांडे ने मनोज से कहा, मुझे संतुष्टि है कि मैंने लाइब्रेरी छोड़ दी, पर अपना सिद्धांत नहीं छोड़ा। ईमानदारी की रक्षा अभाव सहकर भी होनी चाहिए। पांडे ने मनोज की आवाज़ में भारीपन महसूस किया। उसने देखा कि मनोज एक टक जलती हुई मोमबत्ती को देख रहा है। पर तुम इस अंधेरे में पीएससी की तैयारी कैसे करोगे? पांडे ने अंधेरे सीलन भरे कमरे को देखते हुए कहा। बाहर का अंधकार समस्या नहीं है पांडे, समस्या तब होती है जब हमारा मन सुविधाओं की लालच में समझौता के अंधकार में डूब जाता है। मनोज जैसे किसी गहरे तल से बोल रहा था। बाहर गुजरने वाले नैरो गेज ट्रेन का शोर सुनाई दे रहा था। पांडे को प्यास लगाई थी। उसने पास रखे मटके में से एक गिलास पानी भरकर पिया और वापस आकर स्टूल पर बैठ गया। कुछ देर स्कूल स्टूल पर बैठे बैठे जब पांडे को बात करने के लिए कोई विषय नहीं सूझा तो उसने मनोज से कहा, मनोज, मैं अब चलता हूँ। दोनों बाहर आ गए। पांडे ने मकान की दीवार से टिकी अपनी साइकिल उठाई और साइकिल पर बैठने से पहले कुछ देर रुक कर मनोज को देखता रहा। मनोज ने अपने चिपके हुए गालों को छुपाने के लिए दाढ़ी बढ़ा ली थी। उसका गोरा रंग हल्का पीला हो गया था। उसकी आंखें अंदर को धंस गई थी। पांडे साइकिल पर न बैठकर पैदल ही उसके साथ साथ चलने लगा। गली का मोड़ आ गया। मनोज ने कहा, आते रहा करो पांडे, तुम्हारे आने से अच्छा लगता है। पांडे कुछ सोचता हुआ अपनी साइकिल पकड़े रहा। पाँच छः सेकंड उसी चिंतन की अवस्था में रहने के बाद उसने कहा, मनोज, एक बात कहूँ, मानोगे? मनोज समझ गया कि घोसीपुरा और उसके कमरे का माहौल देखकर पांडे उसे फिर से लाइब्रेरी में नौकरी करने के लिए कहेगा, इसलिए उसने कहा, मैं अब किसी भी कीमत पर लाइब्रेरी में नहीं जाऊंगा। पांडे ने उसकी बात को लगभग अनसुना करते हुए अपनी बात जारी रखी। मनोज, हरिशंकरपुरम के पास एक पीली कोठी है जिसमें पीएससी की तैयारी करने वाले लड़के किराए से रहते हैं। मेरा दोस्त गुप्ता भी वहाँ रहता है। अंशु दीदी भी पीली कोठी के ग्रुप से ही जुड़ी हुई है। बहुत अच्छा माहौल है वहाँ पढ़ाई का। मैं सोच रहा हूँ एक कमरा किराए पर लेकर वहीं पीएससी की तैयारी करूँ। तुम मेरे साथ पढ़ोगे तो मुझे लाभ होगा। क्या तुम मेरे साथ रहकर पढ़ाई करोगे? मनोज को अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। पीएससी की तैयारी करने वालों की दुनिया बहुत छोटी निकली। जिस पीली कोठी में रहकर तैयारी करने के लिए मनोज तरस तरस कर रह गया था, वहीं रहने का प्रस्ताव पांडे ने मनोज को दिया था। मनोज का तो जैसे कोई सपना पूरा हो रहा था। उसे उम्मीद नहीं थी कि पांडे उसे इस तरह का कोई प्रस्ताव दे सकता है।
इससे अच्छा प्रस्ताव इस समय उसके लिए दूसरा कोई हो ही नहीं सकता था। अचानक मनोज का ध्यान अपने आर्थिक हालत पर गया। उसने पांडे से कहा, पर मेरे पास पीली कोठी में रहने लायक पैसे तो हैं नहीं। पांडे ने साइकिल पर बैठते हुए कहा, एक आदमी के खर्च में दो लोग आसानी से रह सकते हैं। इतना कहकर वह बिना मनोज का जवाब सुने अपनी साइकिल पर बैठकर चला गया। वह झूमता हुआ साइकिल चला रहा था। मनोज तब तक पांडे को देखता रहा जब तक पांडे उसकी आंखों से ओझल नहीं हो गया। पांडे ने पीली कोठी में कमरा ले लिया। मनोज घोसीपुरा से अपना सामान समेटकर पांडे के कमरे पर आ गया। पीएससी की तैयारी के लिए जिस ग्रुप की तलाश मनोज को थी वह मिल गया। पीएससी की प्रारंभिक परीक्षा नज़दीक आ गई थी। पिछले बार ग्रेजुएशन के तुरंत बाद दी गई पीएससी की प्रीलिम्स परीक्षा में वह सफल नहीं हुआ था। उसने तय किया कि वह इस बार कोई कसर नहीं छोड़ेगा। उसने अपनी डायरी में लिखा, पढ़ाई के लिए यहाँ बहुत अच्छा माहौल है। पीली कोठी में कई अच्छे प्रतियोगी तैयारी करते हैं जिनसे मुझे बहुत लाभ होता है, इसलिए अब मेहनत से पढ़ाई करना चाहिए। दीप सोनी ने मुख्य परीक्षा क्लियर करने के बाद इंटरव्यू दिया था। एक दिन दीप के पिताजी ने पीली कोठी आकर सूचना दी कि अभी अभी आए फाइनल रिजल्ट में दीप डीएसपी पद के लिए चयनित हो चुके हैं। दीप के पिताजी ने भावुक होकर कहा, हमें तो केवल पाँच हजार पेंशन मिलती है। लल्ला ने जब पीएससी की तैयारी शुरू की थी तब सब कहते थे कि पीएससी में लाखों रुपए रिश्वत देनी पड़ती है, पर देखो एक रुपया नहीं लगा और हमारे लल्ला डीएसपी बन गए। खुशी और संतुष्टि के कारण उनकी आंखें भीग गई थी। इतना कहकर दीप के पिताजी अपने किसी रिश्तेदार को यह खुशखबरी सुनाने चले गए। मनोज ने दीप से पूछा, भाई साहब आप आज कैसा महसूस कर रहे हैं? दीप ने मनोज से कहा, मैं बहुत खुश हूँ, पर एक बात जरूर कहूँगा, इस पीली कोठी में जितने लोग तैयारी कर रहे हैं गारंटी देता हूँ कि सभी लोग पीएससी में सेलेक्ट हो ही जाएंगे। पीली कोठी के सदस्य मनीष गुप्ता, मनोज और पांडे अपने भविष्य के सिलेक्शन की इतनी बड़ी गारंटी पर बहुत खुश हुए। मनोज समझ गया कि सफल लड़के भी उन्हीं के बीच से आते हैं। दीप के सिलेक्शन से पूरी पीली कोठी में जश्न का माहौल बन गया। देर रात तक सभी लड़के आनंद और आत्मविश्वास में डूबे भविष्य की सफलता पर चर्चा करते रहे। मनोज और पांडे ने इस बार पीएससी प्रीलिम्स की परीक्षा गंभीरता से दी थी, पर तीन महीने बाद आए रिजल्ट में दोनों का प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ। अच्छी मेहनत के बाद भी मनोज असफल हो गया। मनोज को लगा जैसे वह बर्बाद हो गया है, उसकी सारी मेहनत बेकार चली गई। वह गहरी निराशा से भर गया। चार पाँच दिन से उसे होश ही नहीं रहा। वह अपनी कमियां ढूंढता रहा। वह समझ गया कि पीएससी की राह उतनी आसान नहीं है जितनी वह समझ रहा था।
उसके पास अब पुरानी असफलता को भूलकर आगे की पढ़ाई करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मनोज के पिताजी को हाई कोर्ट ने बहाल कर दिया। उसके पैसे की समस्या अब कम हो गई। हर साल नवंबर तक आने वाले पीएससी का विज्ञापन इस साल नवंबर खत्म होने तक नहीं आया। विज्ञापन न आने के कारण तैयारी करने वाले लड़कों की बेचैनी बढ़ने लगी। एक दिन अचानक अखबार में पढ़ने को मिला कि सरकारी खर्चे में कटौती करने के लिए इस साल मध्य प्रदेश में पीएससी की परीक्षा आयोजित नहीं होगी। पूरे प्रदेश में पीएससी की तैयारी करने वाले लड़के लड़कियों के लिए यह बुरी खबर थी। पीली कोठी में भी निराशा का वातावरण छा गया। मनोज के कमरे में बैठे लड़के आज की इस खबर से दुखी थे और भविष्य की प्लानिंग पर बात कर रहे थे। मनीष ने कहा, जब पीएससी की परीक्षा ही आयोजित नहीं होगी तो कितना भी पढ़ लो, उससे क्या होगा? मैंने तो तय कर लिया है, मैं अपने पिता का ट्रांसपोर्ट का बिजनेस संभालूंगा। दतिया का गुप्ता भी दुखी स्वर में बोला, इस बार मेरी तैयारी ऐसी हो गई है कि दीप भाई साहब जैसी डीएसपी की पोस्ट मिलने से कोई नहीं रोक पाता, पर जब परीक्षा ही नहीं होगी तो पोस्ट कहाँ से मिलेगी? बड़बोले गुप्ता ने अपनी तैयारी को बढ़ा चढ़ाकर बताया। पांडे ने निराश माहौल में उम्मीद की राह दिखाई, जहाँ चाह वहाँ राह, हमें अब उत्तर प्रदेश और राजस्थान पीएससी की तैयारी करना चाहिए। गुप्ता ने पांडे की बात काटते हुए कहा, तुम कुछ नहीं जानते पांडे, दूसरे स्टेट वालों का यूपी और राजस्थान में सिलेक्शन नहीं होता। इंटरव्यू में 200 में से 30 नंबर देकर भगा देते हैं। प्रतियोगी लड़कों को बहुत ढूंढने पर भी आगे की तैयारी की कोई निष्कंटक राह नहीं दिख रही थी। मनोज ने निराश होकर कहा, हम लोग अब क्या करें, समझ में नहीं आ रहा। तभी पीली कोठी में अंशु गुर्जर आ गई। अंशु भी दीप के साथ डीएसपी बन गई थी। वह लड़कों को गाइडेंस देने पीली कोठी आ जाती थी। पीएससी परीक्षा आयोजित न होने की निराशा लड़कों के चेहरे पर देख अंशु ने कहा, राज्य लोक सेवा का अब कोई भविष्य नहीं दिख रहा, इसलिए तुम लोग संघ लोक सेवा की सिविल सर्विसेज पर फोकस करो। आईएएस, आईपीएस, इनकम टैक्स और दूसरी अखिल भारतीय एवं सेंट्रल सर्विस के लिए संघ लोक सेवा आयोग दिल्ली परीक्षा आयोजित करता है। राष्ट्रीय स्तर पर इस सिविल सर्विस की परीक्षा में सफल होना मध्य प्रदेश पीएससी की तैयारी करने वालों के लिए दीवा स्वप्न के समान ही था। सब जानते थे कि आईएएस या आईपीएस बनने का स्टैंडर्ड उन लोगों का नहीं है। अंशु का सुझाव वहां बैठे सब लड़कों को अपनी पढ़ाई के स्टैंडर्ड से बहुत आगे का लगा। सिविल सर्विस की परीक्षा पास करना गुप्ता की कल्पना से बाहर था। उसने अंशु से कहा, दीदी, आईएएस आईपीएस बनना बहुत कठिन है, उसकी तो कभी प्रीलिम्स ही नहीं निकलेगी। मेहनत करके पीएससी में तो कहीं लटक सकते थे, पर सिविल सर्विस में होना तो नामुमकिन है। कुछ देर पहले डीएसपी बनने का दावा करने वाला गुप्ता अब वापस पीएससी में लटकने की बात करने लगा। अंशु ने लड़कों को प्रेरित किया, मैं जानती हूँ कि यदि तुम लोग दो साल दिल्ली में कोचिंग करोगे तो सिविल सर्विस कोई बहुत बड़ी कठिन बात नहीं है। वहाँ कोई आसमान से लड़के नहीं टपकते।
फिर अंशु ने निराश लड़कों को उत्साहित करने की कोशिश की। उड़ान हमेशा ऊंची भरनी चाहिए, नहीं मिलेगी मंजिल तो कोई गम नहीं, पंख तो मजबूत होंगे। मनोज का खोया आत्मविश्वास अंशु की बातें सुनकर लौट आया। उसने अपने भीतर जोश को महसूस करते हुए कहा, दीदी, यह सपना नौकरी पाने का सपना नहीं है, खुद को साबित करने का सपना है। रास्ता जो हमने चुना है उसी पर चलकर हमें स्वयं को साबित करना है, इसलिए अब पलायन नहीं कर सकते। या तो मर जाएंगे या जीत कर ही आएंगे, लेकिन युद्ध भूमि से पीठ दिखाकर नहीं भाग सकते। मैं सिविल सर्विस प्रीलिम्स की परीक्षा देकर दिल्ली कोचिंग करने जरूर जाऊंगा। मनोज ने पता नहीं कहाँ से अपने भीतर ताकत भरी, उस ताकत के प्रभाव से एक जोशीला संकल्प सभी के सामने ले लिया। गुप्ता ने मनोज के जोश को हवा निकालते हुए कहा, एमपीपीएससी की प्रीलिम्स कभी क्लियर नहीं हुई, चले सिविल सर्विस की परीक्षा क्लियर करने। हाँ, बड़े आए युद्ध लड़ने वाले। दिन में सपने देखना छोड़ दो मनोज। आईएएस IPS हम जैसे गांव के सरकारी Hindi मीडियम के लड़कों के लिए नहीं है। एमएलबी कॉलेज से कितने बने हैं आज तक IAS IPS? Zero. IIT Delhi, Allahabad university जैसी जगह से ही निकलते हैं आईएएस IPS. मनोज ने गहरी सांस लेते हुए कहा, जो भी हो पर हमें कोशिश तो जरूर करना चाहिए। अंशु भी अपनी बात पर टिकी रही। अब तक नहीं बने तो अब बनेंगे और आप लोग ही शुरुआत करेंगे। मध्य प्रदेश पीएससी परीक्षा आयोजित न होना अच्छा ही है, इस कारण तुम लोग पोखर से निकलकर समुद्र में तैरना सीख जाओगे। पर मनोज कैसे जाएंगे दिल्ली? ग्वालियर में पढ़ने के लिए ही पैसे की समस्या रहती है इन्हें। पांडे ने मनोज की आर्थिक स्थिति को सार्वजनिक किया। पांडे की बात सुनकर मनोज जैसे आसमान से जमीन पर आ गिरा। उसका चेहरा उतर गया। उसके पिता सस्पेंशन से बहाल तो हो गए थे, पर एक जगह टिके रहने की अपनी आदत के कारण वह अपने बदले हुए मुख्यालय डिंडौरी से झाबुआ नहीं गए थे, जिस कारण डिप्टी डायरेक्टर ने उनका सस्पेंशन का आधा वेतन भी रोक लिया था। अंशु ने जब मनोज को दुखी देखा तो उसने पूछा, क्या तुम सच में दिल्ली जाना चाहते हो? हाँ दीदी, मैं पूरी ताकत से मेहनत करना चाहता हूँ, मनोज ने कहा। मनोज, हिम्मते मर्दा तो मददे खुदा। दिल्ली में कोचिंग करने के लिए मैं तुम्हें दस हजार रुपये देती हूँ, अंशु ने अचानक घोषणा की। वहां बैठे सभी लड़के अंशु की यह उदारता को देखकर चौंक गए। अंशु का स्नेह देखकर मनोज का मन गीला हो गया। उसने कहा, दीदी, मैं कहीं और से व्यवस्था कर लूँगा, पर आपने मेरे बारे में इतना सोचा, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूलूंगा।
अंशु ने मनोज को भावुक होते हुए देखा तो कहा, मनोज, बेकार की बातें मत करो, तुम मेरे छोटे भाई जैसे हो, मुझे तुम पर भरोसा है, तुम दिल्ली जरूर जाओगे। मनोज अब सिविल सर्विस की प्रीलिम्स की तैयारी करने लगा। चार महीने उसने जमकर पढ़ाई की और मई में सिविल सर्विस प्रीलिम्स दे दी। प्रीलिम्स परीक्षा से मुख्य परीक्षा तक लगभग पाँच महीने का वक्त मिलता है। यह पाँच महीने प्रतियोगी के लिए सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। प्रीलिम्स के रिजल्ट के इंतजार में यह दो महीने बर्बाद नहीं किए जा सकते। आदर्श तरीका यही है कि प्रीलिम्स परीक्षा के तुरंत बाद बिना उसके रिजल्ट का इंतजार किए मुख्य परीक्षा की तैयारी में जुट जाया जाए। अंशु ने यह कहकर मनोज को दिल्ली जाने के लिए दस हजार रुपये दे दिए। पांडे ने डर और कम तैयारी के कारण सिविल सर्विस प्रीलिम्स की परीक्षा नहीं दी थी, लेकिन भविष्य की तैयारी के लिए पांडे भी मनोज के साथ दिल्ली जाने के लिए तैयार हो गया। दोनों सपनों और उम्मीदों से भरी दिल्ली पहुंच गए। निजामुद्दीन स्टेशन से किंग्सवे कैंप ऑटो से और वहां से रिक्शे से मुखर्जी नगर बोरियों में किताबें भरे दोनों रिक्शे में बैठे उत्सुकता और कौतूहल से मुखर्जी नगर में जगह जगह लगे सिविल सर्विस कोचिंग सेंटर के बोर्ड देख रहे थे। परीक्षा में सफल हो चुके प्रतियोगियों के फोटो लगे होर्डिंग देखकर दोनों अचंभित हुए जा रहे थे। मुखर्जी नगर आने वाला हर स्टूडेंट इसी उम्मीद और सपने को पाले हुए यहाँ आता है कि कभी वह भी सफल होगा और उसकी तस्वीर भी होर्डिंग पर लगेगी। पर कौन सफल होकर अपना सप, सपना पूरा करेगा और कौन असफल होकर वापस यहाँ से चला जाएगा, कोई नहीं जानता। साल में चार पाँच सौ लोग ही तो सफल होंगे होते होंगे, क्योंकि उतने ही पद हर साल निकलते हैं। लेकिन परीक्षा देने वाले तो लाखों में हैं, बाकी का क्या? वे तो अपने सारे अटेम्प्ट पूरे करके असफल और निराश होकर वापस चले जाते हैं। लेकिन असफलता का अनुपात ज़्यादा होने के बावजूद उम्मीद तो नहीं छोड़ी जा सकती, बिना संघर्ष के हार भी तो नहीं मानी जा सकती। इसलिए असफल और हार की आशंकाओं को भूलकर जीत के संकल्प को लिए हजारों स्टूडेंट हर साल मुखर्जी नगर आते हैं। मुखर्जी नगर दिल्ली की एक सामान्य कॉलोनी न रहकर सकारात्मक ऊर्जा और ज्ञान से भरे देश के तमाम युवाओं की कर्मभूमि बन गई है। परीक्षा की तैयारी करने वालों के लिए किसी तीर्थ से कम नहीं है मुखर्जी नगर। मनोज के मन में मुखर्जी नगर के प्रति एक पवित्र एहसास सा भर गया। आश्चर्य, उत्सुकता से मुखर्जी नगर को देखता हुआ मनोज सम्मोहित हुआ जा रहा था। कोचिंग के बाहर चाय जूस की दुकानों के सामने तैयारी करने वाले लड़के लड़कियां खड़े थे। कुछ लड़के किताबें की दुकान पर पत्रिकाएं पलट रहे थे। कुछ प्रीलिम्स के पेपर में आए किसी प्रश्न के सही उत्तर जानने के लिए आपस में बहस कर रहे थे। कोई हाल ही में घटित किसी असमसामयिक घटना पर चर्चा कर रहे थे। कोई नया लड़का किसी सीनियर से परीक्षा में सफल होने की रणनीति पूछ रहा था। पूरा मुखर्जी नगर जैसे पढ़ाई में ही डूबा हुआ था। मनोज को पढ़ाई का यह माहौल देखकर अद्भुत खुशी हो रही थी। पढ़ाई का ऐसा माहौल उसने पहले कभी नहीं देखा था। उसने महसूस किया कि अभी तक वह व्यर्थ ही ग्वालियर में अपना समय व्यस्त कर रहा था।
पहली बार वह सही जगह आया है। मनोज और पांडे ने मुखर्जी नगर में लगे हुए नेहरू विहार के सी ब्लॉक में कमरा किराए से ले लिया। नेहरू विहार मुखर्जी नगर से कम समृद्ध बस्ती थी। सकरी गलियों में तीन चार मंजिलों के मकान पूरे नेहरू विहार में फैले हुए थे। नेहरू विहार में कमरे मुखर्जी नगर में से सस्ते थे, इसलिए कम पैसा खर्च करने वाले विद्यार्थी नेहरू विहार में रहते थे। मनोज मुख्य परीक्षा के लिए Hindi साहित्य की कोचिंग करना चाहता था। एक दो जगह पूछने पर उसे पता चला कि दृष्टि कोचिंग में विकास दिव्य कीर्ति सर Hindi साहित्य बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। मनोज ने विकास सर की कोचिंग में एडमिशन ले लिया। पांडे अपने आप को Hindi का विद्वान मानता था, इसलिए उसने कोचिंग न करने का फैसला लिया। दृष्टि कोचिंग बत्रा सिनेमा के पीछे एक बिल्डिंग के बेसमेंट में लगती थी। केबिन में कोचिंग के डायरेक्टर वर्मा मैडम बैठती थी। उसके भीतर एक बड़ा हॉल था जिसमें विकास सर क्लास लेते थे। मनोज की कुछ लड़कों से बात हुई जो कोचिंग में पहले से आ रहे थे। ये लड़के देश के कोने कोने से यहाँ पढ़ने आए थे। कुछ लड़के अपने राज्य की पीएससी में पहले ही सेलेक्ट होकर नायब तहसीलदार और डीएसपी बन चुके थे। वे अब यहाँ आईएएस और IPS बनने के लिए आए थे। कुछ लड़के लड़कियाँ दो दो तीन तीन बार सिविल सर्विसेज का इंटरव्यू दे चुके थे। प्रीलिम्स परीक्षा पास करके मुख्य परीक्षा देने वाले लड़के लड़कियों की यहाँ कोई कमी नहीं थी। ग्वालियर में तो मुश्किल से कोई सिविल सर्विस की प्रीलिम्स क्लियर कर पाता और यहाँ तो इंटरव्यू दिए लोगों का भरमार है। आश्चर्य और खुशी के साथ साथ मनोज के मन में घबराहट भी हो रही थी। क्या वह इतने योग्य और पहले स्टेट सर्विस में सेलेक्ट लड़कों से कम्पीट कर पाएगा? वह जानता था कि इन लोगों के सामने वह कुछ भी नहीं है। वह 12th fail का कलंक लिए यहाँ आया है और यहाँ सब उद्भट विद्वान और सफल लोग। पता नहीं वह कैसे टिक पाएगा इन लोगों के बीच। एक महीना हो गया मनोज को विकास सर की क्लास में जाते हुए। अजीब सा आकर्षण था विकास सर के पढ़ाने में। क्लास के सभी लड़के लड़कियाँ उन्हें मंत्रमुग्ध होकर सुनते थे। विकास सर ने अब तक पढ़ाए गए सिलेबस का टेस्ट लेने की घोषणा की। क्लास खत्म होने पर जब मनोज क्लास के बाहर गया तो कुछ लड़के चाय की दुकान पर झुंड में खड़े थे और तीन दिन बाद होने वाले टेस्ट के बारे में चर्चा कर रहे थे। मनोज भी उनके साथ खड़ा हो गया। एक लड़के ने कहा, Hindi साहित्य में विकास सर ने जिसका लिखा हुआ पसंद कर लिया, समझो वह जरूर आईएएस या IPS बनेगा। पिछले साल दीपेंद्र कुशवाहा नाम के लड़के के बारे में विकास सर ने पहले ही घोषणा कर दी थी और उसी साल वह आईएएस बन गया। दूसरा लड़का कट चाय पीते हुए बोला, तो विकास सर इस साल मेरे बारे में घोषणा करेंगे। मैं जयशंकर प्रसाद पर ऐसा उत्तर लिखूंगा कि विकास सर को भी लगेगा कि ऐसा धुरंधर कौन आ गया उनकी क्लास में।
इसके साथ ही उस लड़के ने प्रसाद की कामायनी कविता सुनानी शुरू कर दी। लड़का तब तक अपनी याद की हुई कविता सुनाता रहा जब तक उसके साथ वाले लड़के ने उसे रोका नहीं। मनोज को इस कविता की शुरुआती चार पांच पंक्तियां ही याद थी। एक लड़के के मुंह से इतनी लंबी कविता सुनकर वह आश्चर्यचकित रह गया। पूर्वी उत्तर प्रदेश में दिल्ली तैयारी करने आए एक लड़के ने इलाहाबाद को याद करते हुए कहा, कोई कुछ भी कहे, मैं ताराचंद हॉस्टल में ही था तब से संजीव जी को जानता हूँ। एमए Hindi गोल्ड मेडलिस्ट हैं यह आदमी, वह भी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से। ये टेस्ट टॉप ना करे तो मेरा नाम बदल देना। साथ खड़े संजीव जी केवल मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। अपनी प्रशंसा के बदले में उन्होंने प्रशंसा करने वाले लड़के के चाय के पैसे अदा कर दिए। एक लड़के लड़के ने अलग राग अलापा, मुझे तो लगता है कि टेस्ट में राहुल रूसिया टॉप करेंगे। यूपीपीएससी में दो बार सेलेक्ट हो चुके हैं, एक बार ट्रेड टैक्स में और दूसरी बार डीएसपी बने। दोनों बार हिंदी में बम्पर नंबर आए थे। राहुल रूसिया ने तो अपनी लंबी बाहें हवाई जहाज के डैनो जैसी फैलाकर अपने समर्थक को गले लगा लिया। मनोज ऐसे उद्भट विद्वानों को देखकर घबरा गया। इनके सामने वह कहीं नहीं ठहरता। वह समझ नहीं पा रहा था कि लड़के जैसा योग्य और विद्वान बनने के लिए कितना और कब तक पढ़ना पड़ेगा। विद्वान और पूर्व से सेलेक्ट लड़कों के सामने अपनी कमजोर स्थिति से निराश वह अपने कमरे की ओर चल दिया। वह जानता था कि मुख्य परीक्षा में पास होने के लिए हिंदी में अच्छे नंबर लाना जरूरी है, इसलिए वह विकास सर के टेस्ट में बहुत गंभीरता से देना चाह रहा था। यदि इस टेस्ट में अच्छे नंबर आ जाते हैं तो वह समझ जाएगा कि उसकी पढ़ाई की दिशा और लेखन शैली मुख्य परीक्षा के लिए एकदम सही है। कमरे पर पहुंचकर उसने पांडे को अपने मन की उलझन बताई। हिंदी के विद्वान पांडे ने मनोज को ज्ञान दिया, तुम्हें यदि टेस्ट में अच्छे नंबर लाना है तो सबसे अलग लिखना पड़ेगा। भाषा शैली इतनी खतरनाक और आतंकित करने वाली हो कि कॉपी चेक करने वाला हैरान रह जाए। जब तक वह आपको विद्वान नहीं मानेगा, अच्छे नंबर नहीं देगा। इतना कहकर उसने निराला पर लिखी पांच छह कविताएं मनोज के सामने रखी और बोला, इन कविताओं में निराला की कविताओं पर बहुत गहराई से लिखा है, इन्हें पढ़ो। रामविलास शर्मा, दूधनाथ सिंह, सूर्य प्रसाद दीक्षित जैसे विद्वान लेखकों की किताबें मनोज के सामने थी। मनोज ने किताबों को देखकर कहा, ये किताबें मैंने पढ़ी है, बहुत श्रेष्ठ लिखा है, पर इनसे प्रश्नों के उत्तर कैसे लिखे जाएंगे? दो दो सौ पेज की इन किताबों से छह सौ शब्दों का उत्तर लिखना बहुत कठिन काम है। ज्ञान के इन अमृत कुंडों में से कौन से अमृत बिंदु को लेकर अपना उत्तर लिखना चाहिए, यह मनोज को समझ नहीं आ रहा था। फिर मनोज ने विकास सर के क्लास नोट्स उठा लिए। क्लास में विकास सर के लेक्चर सुने होने के कारण उसे वह नोट्स अच्छे समझ में आ रहे थे। सरल भाषा में और विस्तार से विकास सर ने टॉपिक समझाया था। मनोज ने तय किया कि वह हिंदी नोट्स को टेस्ट के लिए पढ़ेगा।
टेस्ट हो गया। टेस्ट के अगले दिन विकास सर ने क्लास में पूछा, मनोज कुमार शर्मा कौन है? मनोज ने अपना हाथ उठाया। विकास सर ने कहा, इस लड़के में सिविल सर्विस एग्जाम क्लियर करने की क्षमता है। टेस्ट में इसके सबसे ज़्यादा नंबर आए हैं। मनोज को अपने कानों पर भरोसा नहीं हुआ। उसके उत्तर इतने अच्छे कैसे हो सकते हैं कि विद्वानों से भरी क्लास में वह टॉप कर सके? क्या उसने सच में सबसे अच्छा लिखा है? इलाहाबाद के उद्भट विद्वानों में से भी अच्छा? स्टेट सर्विस में सेलेक्टेड लड़कों से भी बेहतर? मनोज आज पूरी क्लास में हीरो बन गया। सभी लड़की सभी लड़की लड़कियां उसकी तरफ देख रहे थे। उसने अपने जीवन में ऐसा दृश्य पहले कभी नहीं देखा था। विकास सर की प्रशंसा पाने के लिए क्लास के सभी लड़के लड़कियों में होड़ लगी रहती थी। विद्यार्थियों की तारीफ करने में कंजूसी बरतने वाले विकास सर उसकी भरपूर तारीफ की थी, जिस कारण वह आज क्लास में सभी के आकर्षण का केंद्र बन गया था। जब वह क्लास से निकला तो कुछ लड़कियों ने उसे घेर लिया। लड़कियों को उसमें भविष्य का आईएएस या IPS दिखाई दे रहा था। लड़कियां उससे बहुत कुछ पूछना चाहती थी। आपने इतने अच्छे उत्तर कैसे लिखे? आप किस लेखक की किताबें पढ़ते हैं? आप कहाँ के रहने वाले हैं? आप किस स्टेट में सेलेक्ट हो चुके हैं? आपको आईएएस बनना पसंद है या IPS? आपका यह कौन सा अटेम्प्ट है? लड़कियों ने नए नए योग्य सिद्ध हुए मनोज पर प्रश्नों की बौछार कर दी। वह एक प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करता, तब तक दूसरा प्रश्न दाग दिया जाता और यह सब इतनी गति से हुआ कि वह एक भी प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाया। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह एक ही महीने में दिल्ली में अपनी ऐसी मनमोहक पहचान बना लेगा। वह अभिभूत सा लड़कियों से घिरा खड़ा रहा। एक लड़की मनोज से एक्सक्यूज मी कहते हुए धीमी आवाज़ से बोली, मैं राजस्थान में रहती हूँ। इसी साल इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनी हूँ। अब यहाँ आईएएस बनने आई हूँ। चलिए सामने पार्क में बैठकर बातें करते हैं। मनोज कुछ कहता तब तक एक दूसरी लड़की ने मनोज से उसके कमरे का एड्रेस लेकर उससे कहा, मुझे आपसे प्रेमचंद की कफन कहानी समझनी है, कब आ जाऊं आपके कमरे पर? मनोज इन लड़कियों को अस्पष्ट सा जवाब देकर आगे बढ़ गया। एक तीसरी लड़की जो कुछ पीछे रह गई थी, मनोज के पास आकर उसके साथ चलने लगी। साथ चलते हुए उसने कहा, मनोज मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम जरूर सिविल में सेलेक्ट हो जाओगे। क्यों ना हम कंबाइन स्टडी करें? सच कहूँ तो मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ। इस लड़की की बात सुनकर मनोज को अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ। लड़की भी व्यर्थ की बातों में समय बर्बाद करने के पक्ष में नहीं थी, इसलिए वह सीधे मुद्दे पर आ गई। लड़कियां दिल्ली में आईएएस IPS बनने आई थी, पर उनमें से कुछ सोचती थी कि यदि खुद न बन सके तो उन्हें आईएएस पीएस प्रेमी मिल जाए। विकास सर द्वारा दिए टेस्ट के नंबरों ने मनोज को आज लड़कियों की नज़र में उम्मीदों वाला लड़का बना दिया था।
मनोज आज फूला नहीं समा रहा था। हमेशा लोगों की नज़र में श्रेष्ठ बनने की कोशिश करने वाला मनोज को लोगों ने वास्तव में श्रेष्ठ मान लिया था। अपनी मनमोहनी छवि से आनंदित होता मनोज लड़की से विदा लेकर अपने कमरे की ओर चल दिया। अपने कमरे पर पहुंचकर कोचिंग में मिले नंबरों का पूरा किस्सा उसने पांडे को सुनाया। पांडे को उम्मीद नहीं थी कि वह क्लास में टॉप कर सकता है। पांडे ने उसके उत्तर को सरसरी निगाह से देखा और पेपर पलंग पर लगभग फेंकते हुए कहा, आप व्यर्थ ही खुश हो रहे हैं। आपके उत्तर सामान्य हैं, मुझे इनमें कोई विशिष्टता नजर नहीं आ रही है। पांडे के भीतर ईर्ष्या पैदा हो गई थी। पांडे खुद को हिंदी का विद्वान मानता था और वह मनोज को हिंदी का एक सामान्य विद्यार्थी, इसलिए पांडे आज उसकी उपलब्धि पर कूढ़ रहा था। पांडे की नकारात्मक प्रतिक्रिया देखकर मनोज को दुख हुआ, पर उसने कुछ नहीं कहा। वह फिर से अपने लिखे उत्तर पढ़ने लगा। सिविल सर्विस की प्रीलिम्स परीक्षा का रिजल्ट आ गया। मनोज और पांडे नेहरू विहार के एक साइबर कैफे में रिजल्ट देखने पहुंचे। मनोज का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। पांडे ने यह प्रीलिम्स नहीं दी थी, इसलिए वह अविचलित था। मनोज ने इंटरनेट पर रिजल्ट देखा। उसके जीवन की पहली प्रीलिम्स क्लियर हो गई। प्रीलिम्स निकलने की खुशी में वह उत्साह और प्रसन्नता से लगभग दौड़ता हुआ कोचिंग की ओर चल दिया। कोचिंग के बाहर प्रीलिम्स में सफल हुए कई लड़के लड़कियां आपस में बातें कर रहे थे। ग्वालियर में बड़ी मुश्किल से एक या दो लड़के की सिविल सर्विस की प्रीलिम्स निकलती है। यहाँ तो जिसको देखो उसी की प्रीलिम्स क्लियर हो गई है। अभी तक उसे प्रीलिम्स बहुत बड़ी उपलब्धि लग रही थी, पर जब उसने देखा कि उसकी आधी क्लास की प्रीलिम्स क्लियर हो गई तो उसे समझ आ गया कि प्रीलिम्स तो केवल मुख्य परीक्षा देने का प्रवेश द्वार है, असली लड़ाई तो मुख्य परीक्षा में होगी। मनोज कोचिंग के अंदर पहुंचा तो पता चला कि प्रीलिम्स के रिजल्ट के कारण क्लास आज पंद्रह मिनट लेट लगने वाली है। कोचिंग की डायरेक्टर वर्मा मैडम एक लड़की को हिंदी साहित्य के बारे में बता रही थी। मैडम ने उस लड़की से पूछा, आपने हिंदी साहित्य पहले कभी पढ़ा है? नहीं, लड़की ने कहा। पास खड़े मनोज ने मैडम को नमस्ते किया तो मैडम ने भी मुस्कुराकर मनोज के अभिवादन का उत्तर दिया। मनोज को देखकर मैडम ने उस लड़की से कहा, देखिए ये मनोज है, इसने पिछले टेस्ट में क्लास में टॉप किया है। लड़की ने एक नज़र मनोज को देखा और वापस वर्मा मैडम के की बातें सुनने लगी। मैडम ने लड़की से कहा, आप मनोज से कोचिंग की पढ़ाई के बारे में बात कर सकती हैं। एक महीने में मनोज के लेखन में बहुत सुधार हुआ है। मेरा नाम श्रद्धा है, मैं अल्मोड़ा की रहने वाली हूँ, आज ही दिल्ली आई हूँ। मैंने हिंदी साहित्य पहले कभी नहीं पढ़ा। कैसी है यह कोचिंग? क्या मैं एकदम नया विषय कवर कर लूँगी? श्रद्धा की आंखों में कुछ प्रश्न तैर रहे थे, जिनके जवाब वह एक अजनबी लड़के से चाह रही थी। दिल्ली के नए माहौल को समझने और जानने की बेचैनी भी साफ नजर आ रही थी उसमें।
उसके चेहरे पर नए विषय का खौफ भी नजर आ रहा था। मनोज काफी देर तक उत्सुकता और उम्मीद में डूबी श्रद्धा को देखता रहा। पता नहीं क्या आकर्षण था इस लड़की में जो मनोज उसके सामने से हट ही नहीं पाया। पारदर्शी शीशे की तरह साफ नजर आ रहा था कि यह लड़की जैसी है वैसी ही दिख रही है, जो महसूस कर रही है वही बयान करता है इसका चेहरा। श्रद्धा की सरलता के आकर्षण में मनोज वहीं खड़ा रहा। दिल्ली की दूसरी लड़कियों से अलग लग रही थी उसे श्रद्धा। गणित के सवालों जैसी उलझी लड़कियों से अलग श्रद्धा सरल कविता सी उसके दिल में उतर गई। कहीं यही पहली नज़र का बंधन तो नहीं है? मनोज समझ नहीं पा रहा था, पर अपने आप को बंधता हुआ सा महसूस कर रहा था। श्रद्धा के मन की चिंता को कम करने के लिए उसने कहा, विकास सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, उन लोगों के लिए तो बहुत उपयोगी है जो हिंदी में एकदम नए हैं। चिंता करने की कोई बात नहीं है, तुमने सही निर्णय लिया है। क्लास का समय हो गया था, दोनों क्लास में साथ साथ बैठ गए। विकास सर ने क्लास में आकर सबसे पहला प्रश्न किया, प्रीलिम्स किस किस का क्लियर हुआ है? मनोज के साथ साथ लगभग आधी क्लास ने हाथ खड़े कर दिए। विकास सर ने इस भीड़ को बधाई दी। पास बैठी श्रद्धा ने मनोज से आश्चर्य से पूछा, आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया? जी, मनोज ने कहा। कौन सा अटेम्प्ट था? श्रद्धा ने आगे पूछा। पहला, मनोज ने कहा। सिविल सर्विस में केवल चार अटेम्प्ट देने को मिलते हैं। ऐसे में पहले ही अटेम्प्ट में मनोज की प्रीलिम्स क्लियर होना उसे श्रद्धा की नज़रों में योग्य बना रहा था। श्रद्धा का अल्मोड़ा की स्थिति भी ग्वालियर जैसी ही थी। वहाँ भी सिविल का प्रीलिम्स निकालने वाले बिरले ही होते थे, इसलिए श्रद्धा भी पहले अटेम्प्ट में प्रीलिम्स क्लियर करने वाले मनोज को सम्मान और उत्सुकता से देख रही थी। एक शाम मुखर्जी नगर में पत्रा सिनेमा के सामने मेरठ वाले रेस्टोरेंट पर कोचिंग से फ्री हुए कुछ लड़के लड़कियां समोसा खा रहे थे। कुछ लोग चाय पी रहे थे। मेरठ वाला से लगी हुई किताबों की दुकान पर खड़ा मनोज इस महीने आई प्रतियोगिता दर्पण खरीद रहा था। तभी उसने एक आवाज़ सुनी, हेलो मनोज। मनोज ने पलटकर देखा तो सामने आसमानी रंग के सूट में श्रद्धा खड़ी थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मनोज की नज़रें उसके चेहरे पर स्थिर हो गई। श्रद्धा को देखकर मनोज का मन सुकून से भर गया। उसने बातचीत का सिलसिला चलाया, कहाँ कमरा लिया है आपने? मुखर्जी नगर बारह सौ उनतीस में, श्रद्धा ने कहा। पढ़ाई कैसी चल रही है आपकी? मनोज ने बात आगे बढ़ाते हुए श्रद्धा से पूछा। हिंदी साहित्य उतना भी सरल नहीं है जितना लोग कहते हैं। मुझे तो बहुत कठिनाई हो रही है, श्रद्धा ने उदास स्वर में कहा।
चिंता में इस लड़की का चेहरा कितना मासूम हो जाता है। श्रद्धा की मासूमियत में खोया मनोज उसके साथ साथ चलने लगा। श्रद्धा का होटल नेहरू नगर विहार के पुल से पहले ही था। दोनों के बीच एक दो मिनट चुप्पी बनी रही। दोनों मुखर्जी नगर से नेहरू विहार जाने वाले कम चहल पहल वाले अंधेरे रास्ते पर बढ़ रहे थे। शुरू में कोई भी नया विषय इसी तरह तकलीफ देता है, पर कुछ महीनों में आपको हिंदी साहित्य समझ आने लगेगा। मनोज ने श्रद्धा के पढ़ाई के तनाव को कम करने की कोशिश की। पता नहीं, असमंजस में थी श्रद्धा। चुप्पी बनी रही कुछ देर तक दोनों के बीच। कुछ तो था इस लड़की में जो मनोज को आकर्षित कर रहा था। उसने श्रद्धा से पूछा, अच्छा तुम अब्बू खां की बकरी को जानती हो? यह अप्रासंगिक प्रश्न श्रद्धा को समझ में नहीं आया। प्रश्न का रहस्य समझने के लिए उसकी आंखें सामान्य से बड़ी हो गई। मनोज ने उसकी जिज्ञासा शांत करते हुए कहा, हमारे यहाँ कक्षा पाँच में अब्बू खां की बकरी की कहानी कोर्स में चलती थी। तभी से अल्मोड़ा मेरे दिमाग में बसा है, एक खूबसूरत पहाड़ी शहर। मनोज को याद था कि श्रद्धा ने पहली मुलाकात में बताया था कि वह अल्मोड़ा की रहने वाली है। उसका उत्तर सुनकर श्रद्धा ने आश्चर्य व्यक्त किया, क्या तुम्हें अब तक वह कहानी याद है? हाँ, मुझे वह कहानी आज भी याद है। याद कैसे न रहती, इतने सुंदर शहर की कहानी कोई भूल सकता है भला? मनोज ने हंसते हुए कहा। लड़की के नज़दीक जाने के लिए उसने उसके शहर की तारीफ को आधार बनाया। मनोज की बात सुनकर श्रद्धा भी हंस दी। उसकी भरोसेमंद हंसी ने मनोज को उत्साहित कर दिया। मनोज ने श्रद्धा को जानने के उद्देश्य से कुछ प्रश्न पूछने शुरू किए। श्रद्धा, क्या तुम्हें यहाँ बर्फ गिरती है? वहाँ तो इतनी ठंड पड़ती है कि कूलर पंखे की जरूरत ही नहीं पड़ती। तुम दिल्ली की भयानक गर्मी कैसे सह लेती हो? तुम्हें तो इतनी गर्मी की आदत ही नहीं होगी। क्या पहाड़ों पर चढ़ते चढ़ते तुम थक नहीं जाती? क्या जब तुम्हारी बस पहाड़ों का गोल गोल चक्कर लगाकर आगे बढ़ती है तो नीचे देखकर तुम्हें डर नहीं लगता? मनोज बिना श्रद्धा के उत्तर की प्रतीक्षा किए ढेर सारे सवाल उससे पूछता रहा। उसका मन अब श्रद्धा और उसके खूबसूरत शहर के आसपास ही मंडरा रहा था। श्रद्धा को उसके सारे प्रश्न रुचिकर लग रहे थे। उसके शहर के बारे में यह लड़का कल्पना मात्र से इतनी सारी बातें कर रहा है। सुनसान रास्ते से श्रद्धा अपने हॉस्टल की ओर जाने लगी। श्रद्धा को अभी भी मनोज के प्रश्न लगातार सुनाई दे रहे थे, जिनके उत्तर श्रद्धा नहीं दे पाई थी। मनोज ने श्रद्धा के साथ अधिक समय बिताने के लालच में उससे पूछा, क्या मैं तुम्हें हॉस्टल तक छोड़ दूं? श्रद्धा ने हाँ में गर्दन हिला दी। उसने श्रद्धा को उसके हॉस्टल तक छोड़ दिया। जाते समय उसने श्रद्धा से कहा, श्रद्धा, मेरी इच्छा है कि मैं कभी तुम्हारा खूबसूरत शहर अल्मोड़ा जरूर देखूं। इतना कहकर वह वापस मुड़ा और तेज चाल से नेहरू विहार के पुल की तरफ जाने लगा। अपनी बात का श्रद्धा पर असर देखने के लिए मनोज वहां नहीं रुका। अपने मन में अजीब सी खुशी महसूस कर रहा था मनोज। ऐसी खुशी उसने अपने जीवन में पहली बार महसूस की थी। उसे लग रहा था कि इस लड़की के मौन में एक भरोसा है और इसकी आंखों में अपनापन। उसका मन श्रद्धा के आसपास ही चक्कर लगा रहा था। अपने कमरे पर आने के बाद भी वह श्रद्धा के ख्यालों में खोया रहा। तो दोस्तों, क्या मनोज की श्रद्धा से दोस्ती हो पाएगी? क्या पांडे उनकी दोस्ती को स्वीकार कर पाएगा या उनसे जलन करेगा? क्या मनोज श्रद्धा को हिंदी पढ़ाने में हेल्प करेगा? देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए take care, bye, thanks for watching.